नमस्ते दोस्तों ओल्ड इज़ गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा में होम्योपैथिक में एक ताकतवर दवा जिसका नाम है सेना। सेना को तीस पोटेंसी में लेना चाहिए और दिन में तीन से चार बार एक महीना लेना चाहिए। सेना बनती है जो आयुर्वेद में एक जड़ी बूटी है जिसका नाम सनाई है। सनाई की पत्तियाँ होती है और सनाई जो होती है वो लेग्जेटिव होती है, दस्तावर होती है। तो आयुर्वेदिक में जितने लेग्जेटिव चूर्ण बनते हैं उन चूर्ण के अंदर सनाई की पत्ती का प्रयोग होता है, जिससे जुलाब की क्रिया होती है, दस्त साफ होता है। उसी सनाई से ये सेना बना है, लेकिन इसमें आपको डरने की बात नहीं, कोई जुलाब नहीं होगा आपको। सूखी सनाई की पत्ती से इसका मूल अर्क बनता है। तीस पोटेंसी भी काम करती है, मूल अर्क भी काम करता है। मदर टिंचर पंद्रह बूंद आधे कप पानी में तीन चार दफ़ा महीना भर। पेट फूलने के साथ बच्चों का पेट में दर्द होना, नींद न आने के कारण कब्जे रहना, पेट दर्द, आक्जेलूरिया नामक मूत्र रोग में मूत्र का आपेक्षिक गुरुत्व अधिक, मूत्र में यूरिया की मात्रा अधिक होना, कब्ज, मांस सूखते जाना, दिन प्रतिदिन रोगी कमजोर होता या सूखता जाता है, बहुमूत्रता व कई दिनों तक पतले दस्त, लीवर बढ़ा हुआ, लीवर में दर्द, रोगी जीर्ण शीर्ण हो, रोगी की पेशियां कमजोर हो, मल कठोर आता हो, मल त्याग से पूर्व नोचने की तरह दर्द हो, मलांत्र में जलन हो, साथ ही मूत्राशय में कुथन युक्त दर्द हो, श्लेष्मा युक्त हरामल आदि लक्षणों में ये औषधि लाभप्रद है। यदि कोई व्यक्ति पहले हष्ट पुष्ट हो लेकिन किसी रोग की वजह से या बिना किसी वजह से वो सूखता ही जाए और अंत में हड्डियाँ मात्र दिखे तो इस दवा का प्रयोग करना चाहिए। ये एक ताकतवर दवा है और किन्हीं भी कारणों से जो ढांचा रह जाता है शरीर में, इतना आदमी कमज़ोर और थक जाता है, दुबला पतला हो जाता है। तो सेना उसके लिए एक तरह का अमृत है और टॉनिक है। वो मदर टिंचर में ले या पोटेंसी में ले, एक महीना ले, उसका स्वास्थ्य लौट आएगा। उसकी जो हड्डियाँ दिखती है वो दिखनी बंद हो जाएगी। और अगर इसका प्रयोग वही व्यक्ति करे जिसकी ऐसी स्थिति हो तो ये दवा कोई भी साइड इफेक्ट नहीं करेगी। और कोई आदमी हष्ट पुष्ट है, एकदम निरोगा है और वो सेना का प्रयोग करता है तो ये तो अच्छी बात नहीं हुई ना, आप भी समझते हो ना इस बात को। तो उसको नुकसान करेगी, कोई भी चीज़ क्यों ना हो। इसलिए दवा अगर आपका शरीर उसके हिसाब से है और आपके शरीर के लक्षण दवा के हिसाब से है, वो दवा कोई भी चीज़ से क्यों न बनी हो, वो कभी नुकसान नहीं करेगी, क्योंकि आपको उसकी आवश्यकता है, इसलिए आप ले रहे हैं, शौकिया नहीं ले रहे। हाँ, इसलिए सेना कमज़ोर आदमियों के लिए, पेट फूला रहता है, नींद नहीं आती है, कमजोरी रहती है, पेशाब में सफ़ेद सफ़ेद यूरिया सा आता है, लीवर कोई जांच कराते हैं सोनोग्राफी की तो फैटी लीवर लिख देते हैं, डॉक्टर डरा देते हैं, लीवर में दर्द भी होता है, क्योंकि बार बार दस्त लगने से लीवर कमज़ोर हो जाता है, पेशाब में और लेटरिन के रास्ते जलन होना, पेशाब को भी थोड़ा थोड़ा कूंगते कूंगते आना, इस तरह की कमजोरी के लक्षण जो हैं उन सबको सेना ठीक कर देता है। इसकी सेना की जो सदृश्य औषधियाँ हैं वो एक जैलापा है, एक काली कार्ब है। और इसकी क्रिया का नाश करने वाली दवा है नक्स वोमिका और कैमोमिला। तो अगर आप सेना ले रहे हैं तो नक्स वोमिका और कैमोमिला बिना ज़रूरत के न लें। दोस्तों, आज मैंने आपको होम्योपैथी का एक बहुत अच्छा टॉनिक, ये बच्चों पे और जवानों पे और पे सब पे समान काम करता है। विशेष करके बच्चे इस तरह के अस्थि पंजर हो जाते हैं दुबले, पोषक तत्व नहीं मिलने की वजह से, तो उनके लिए ये अमृत के समान है। Thanks.